जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। sajid khan के ऊपर जो इस समय कंट्रोवर्सी मची हुई है बिग बॉस को लेकर, वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। चाहे हम डीसीडब्ल्यू की बात कर लें, मतलब महिला आयोग जो है दिल्ली का, उसकी बात कर लें, या फिर आईबी मिनिस्ट्री की बात कर लें, कई सारे लोग sajid khan को बिग बॉस में इंक्लूड किए जाने के खिलाफ होते जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी sajid khan बदस्तूर इस शो में जिए जा रहे हैं। दरअसल sajid khan के ऊपर इतिहास में मीटू कैंपेन के समय पर जो आरोप प्रत्यारोप लगे हैं, वही आरोप प्रत्यारोप आज की डेट में उनके गले की फांस बन चुके हैं। उन्होंने साफ तौर पर इंट्रोडक्शन में कहा था कि उनको कई सालों से कोई काम नहीं मिल रहा है, लेकिन सभी चीज़ों के बीच में उन्होंने एक बार भी इन आरोपों को लेकर कोई भी बड़ी बात नहीं कही। जरा जान लेते हैं कि अब sajid khan के खिलाफ किसने क्या आरोप लगाए। sajid khan के bigg boss 16 में आने के बाद से उनके कुछ पुराने केसेस फिर से हाईलाइट हो गए। शर्लिन चोपड़ा के बाद अब Diya Aur Baati फेम कनिष्का सोनी का पोस्ट चर्चा में है। कनिष्का ने एक वीडियो पोस्ट किया है और उसके साथ में लंबा पोस्ट भी लिखा है। पोस्ट में लिखा है कि वो उस इंसान के नाम का खुलासा करने में डरी हुई हैं जिसने उन्हें फिल्म में रोल देने के नाम पर टॉप ऊपर उठवाया था। कनिष्का ने कहा कि उन्हें पता चला है कि वो डायरेक्टर बिग बॉस में आया है। कनिष्का ने बताया कि उस डायरेक्टर का नाम sajid khan है। उनसे मैं 2008 में मिली थी। उस वक्त मैंने 2 रियलिटी शोज किए थे। मैं मुंबई में सर्वाइव करने के लिए प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स के इंटरव्यूज लेती थी। तब मेरा कॉन्टैक्ट sajid khan से हुआ। साजिद को कॉल किया तो उन्होंने इंटरव्यू लेने के लिए साजिद नाडियावाला के बंगले पर बुलाया। उस वक्त मेरा करियर शुरू ही हुआ था। मैं 2008 के आसपास जून में मिली थी। फिर मैंने sajid khan को फ़ोन करके बताया कि मैं एक्टिंग में करियर बनाना चाहती हूँ और उनसे फिल्म में रोल देने की बात भी कही। साजिद ने फ़ोन पर एक दो बार बात करने के बाद साजिद ने कहा कि जुहू वाले फ्लैट पर मिलने आई। मैं अहमदाबाद से आई थी, शर्मीली लड़की थी। उन्होंने मुझे समझाया कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं, मैं अपनी मॉम के साथ रहता हूँ, घर पर और भी लोग हैं, काम करने वाले भी हैं। मैं उनके घर पर गई, मैं अपने पोर्टफोलियो फाइल लेकर उनके घर गई थी। सीढ़ियों से ऊपर गई तो लेफ्ट में उनकी माँ का कमरा था, राइट में किचन, और काम करने वालों ने मुझे sajid khan के कमरे में भेज दिया। साजिद ने बात करी। साजिद ने कहा कि खड़ी हो जाओ, फिगर दिखाओ, और कहा कि तुम परफेक्ट मटेरियल हो और मैं एक फिल्म बना रहा हूँ जिसमें कि दीपिका पादुकोण को ले रहा हूँ। फिर उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे तुम्हारा पेट देखना है, परेशान मत होना, मैं टच नहीं करूँगा। मैंने कहा कि सर पोर्टफोलियो आपके पास है। मैंने हाथ जोड़कर कहा स्टमक नहीं दिखा सकती हूँ। इसके बाद उन्होंने कहा कि मूवी में नहीं ले सकता हूँ। कनिष्का ने salman khan को अपना फेवरेट बताते हुए सवाल उठाया है कि लोगों को बिग बॉस के लिए चुनने से पहले उनका कैरेक्टर आखिर क्यों नहीं देखा जाता है। तो सीधी सी बात है, अब तो ये सारी चीज़ें होने ही वाली हैं कि भाई sajid khan के इस कैरेक्टर के ऊपर तो सवाल उठना ही। देखिए, जब चीज़ें आपके इतिहास में इतनी ज़्यादा ग्रे रहती है ना, तो कहीं ना कहीं आपका प्रेजेंट भी आपका साथ नहीं दे पाता, और ऐसा ही कुछ इस समय sajid khan के साथ भी हो रहा है। और जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए जिम्मेदार शायद कहीं ना कहीं वो खुद ही है, क्योंकि उन्होंने इस चीज़ को लेकर कभी भी अपनी बात को सही तरीके से रखा नहीं। और अगर आरोप सही भी होते हैं तो इंसान कैसे ही अपनी बात रख देगा। शर्लिन चोपड़ा तो साफ तौर पर कह चुकी है मैं कि बिग बॉस में जाकर उनका सामना करना चाहती हूँ, उनके मुंह पर बातें बोलना चाहती हूँ। <laughs> अब देखना होगा कि आने वाले समय में क्या कुछ होता है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।